अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel. जैसा कि आप टॉपिक से देख रहे हैं कि ये वीडियो जो है बेस्ड अपॉन है how to fast and improve your handwriting, ठीक है, बिफोर एग्ज़ाम्स। तो ये भी आ, आप लोगों में से ही काफ़ी व्यूअर्स जो है रिक्वेस्ट कर चुके थे कि आप जो है वो बताएं टेक्निक्स के कम टाइम में, क्योंकि एग्ज़ाम्स आप लोगों के सर पे हैं, तो हैंड राइटिंग जो है वो कैसे इम्प्रूव करें जल्दी और fast कैसे करें, ठीक है। तो उस पर ये मैंने वीडियो बनाई है, इंशाल्लाह ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। आप थ्रू आउट जो है वो देखें वीडियो। स्टार्ट करते हैं। मैं आप topic by topic topic wise जो है आपको यानी स्टेप बाय स्टेप गाइड करूँगी कि आपने पेपर कैसे अटैम्प्ट करना है विद बेस्ट हैंड राइटिंग, और एग्ज़ाम से पहले जो है उसे कैसे लेके चलें, कैसे प्रैक्टिस करें ताकि आपका लर्निंग में भी बेनिफिट हो, प्लस जो है आपकी राइटिंग भी जो है वो fast हो जाए और उसकी स्पीड जो है वो ग्रो करे और साथ जो है इम्प्रूव हो जाए आपकी हैंड राइटिंग, ठीक है। सबसे पहले जो है हैंड राइटिंग जो है जब आप लिखने बैठते हैं तो सबसे पहले जो पोजीशन मैटर करती है वो बात यह है कि आपकी सिटिंग पोजीशन क्या है। आप इस तरीके से बैठें एग्ज़ाम्स में भी या घर में भी या क्लास में भी जब आप लिख रहे होते हैं, इस पोजीशन में बैठे जिसमें आप अपने आप को लिखते हुए रिलैक्स फील करें। अगर आपकी सिटिंग पोजीशन जो है वो अच्छी नहीं है तो आपको लिखते हुए भी प्रॉब्लम होगी, आप थक जाएंगे लिखते लिखते, या आपकी हैंड राइटिंग जो है वो लिखते हुए अच्छी नहीं आएगी। तो मैं आपको टेन टिप्स बताऊंगी जिससे आपकी हैंड राइटिंग जो है बहुत जल्दी fast भी हो सकती है और इंशाल्लाह इंप्रूव भी करेगी और आपकी जो लर्निंग भी है वो बेस्ट हो जाएगी, ठीक है। सबसे पहली जो है वो आपको जो बता चुकी हूँ वो सिटिंग पोजीशन मैटर करती है। आप अपनी आप एग्ज़ाम्स में जब बैठे हो इस तरह बैठें कि आप जो है रिलैक्स फील कर रहे हो, बैठ कर लिखते हुए आपको प्रॉब्लम ना आ रही हो, ठीक है। सिटिंग पोजीशन अपनी बेस्ट करें और कोशिश करें स्ट्रेट जो है वो बैठ कर लिखें, ज़्यादा झुकाव मत दें। ज़्यादा झुकने से भी जो है आपका जो है लिखते हुए आपको प्रॉब्लम आ सकती है, आपके हाथ थक सकते हैं, तो कोशिश करें ज़रा स्ट्रेट बैठ कर लिखें, ठीक है। नेक्स्ट जो है सेकंड पॉइंट जो है वो आपकी पेज की डायरेक्शन है, ठीक है। आप अगर लेफ्टी हैं तो आप अपने, क्योंकि आपने इस लेफ़्ट हैंड से लिखना है तो आप जो है वो पेज को थोड़ा सा ऐसे जो है वो तिरछा कर लें और फिर लिखें, ठीक है, तिरछा करके लिखें। और अगर आप जो है वो राइट हैंड से लिखते हैं तो आप पेज को इस डायरेक्शन में इस तरह ज़रा तिरछा कर लें अपनी तरफ तक, बिल्कुल सीधा रखेंगे तो आपका जो है आ, सीधा रखने से ये होगा कि आपका हाथ जो है वो थक जाएगा जल्दी, लिखने लिखते लिखते जो है आप थक जाएंगे, आपका हाथ थक जाएगा, बाजू थक जाएगा। तो आप पेज को इस तरह तिरछा करके अपनी तरफ रखें ताकि आपका हाथ जो है बाजू जो है वो थके ना, बिल्कुल लिखते हुए रिलैक्स फील करें, ठीक है। पेज के डायरेक्शन आप सेट करें, पहले आप सीधा बैठ जाएं, उसके बाद पेज के डायरेक्शन ऐसे रखें और ऐसे आप जो है पेन पकड़ें। इसके बाद हम देखते हैं कि आपने पेन कौन सा चूज़ करना है।
पेन जो है, मैं आपको शुरू से कहती हूँ कि आप इंक पेन जो है अगर यूज़ कर रहे हैं, जेल पेन तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करती जेल पेन या बॉल पॉइंट एग्ज़ाम्स में, उससे बंदा लिखते लिखते थक जाता है, ठीक है। अगर आप वो यूज़ करें इंक पेन तो बेस्ट होता है। इंक पेन जो है वो फाउंटेन पेन जो है उससे बंदा स्पीडीली लिख सकता है। तो आप कोशिश करें जो आप आप थ्रू आउट द सेशन जो है वो सेशन के स्टार्ट में एक अच्छा सा पेन ले लें, ठीक है। उस उससे आप जो है वो थ्रू आउट द सेशन जो है उसे लिखते रहे लिखते रहे, वो उस पेन पे आपकी जो है फुल ग्रिप हो जाएगी। आप उससे लिखते मतलब आप उस पेन के इतने आदी हो जाएंगे कि आपके हाथ में जब वो इंक पेन होगा तो आप स्पीडीली लिखेंगे और आपको हेसिटेशन फील नहीं होगी। क्योंकि जब न्यू पेन यूज़ करते हैं तो लिखते हुए कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर आती हैं, या स्पीड से नहीं लिखा जाता या लिखते हुए अच्छा नहीं फील होता क्योंकि न्यू पेन होता है। तो आप ये ना करें कि एग्ज़ाम्स आ गए हैं तो ज्योमेट्री बॉक्स बनाया तो नया पेन लेके के आपने ख़रीद के रख लिया कि चलो न्यू पेन है तो अच्छा लिखा जाएगा। न्यू पेन का ये स्टार्ट में जो है वो नुकसान होता है कि आपको उसके टिप का भी इतना आइडिया नहीं होता कि उसे लिखा कैसे जाएगा और कैसे लिखना है, ठीक है। तो मतलब काफ़ी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और जो आप थ्रू आउट द सेशन यूज़ करते रहते हैं इंक पेन वो बेस्ट रहता है। अभी भी एग्ज़ाम्स में आपके एक माह रहता है तो आप अभी भी एक अगर आपने थ्रू आउट द सेशन जो है अच्छा पेन नहीं यूज़ किया हुआ, अच्छा पेन से मुराद ये नहीं कि महंगा हो, कोई भी आप पेन जो है वो डॉलर के पेन भी अच्छे जो है रीज़नेबल प्राइस में इजीली मार्केट्स में अवेलेबल है, वो आप ले लें और उसे जो है वो थ्रू आउट द सेशन यूज़ करें, या अभी भी एग्ज़ाम से पहले आप यूज़ करें उसे लिखें तो ताकि आपके उस हाथ में ग्रिप हो जाए और आप जब एग्ज़ाम्स में लिखें तो आपको जो है वो किसी किस्म की हेजिटेशन फील ना हो, आप इजीली उसे लिखते रहें और उससे आपकी स्पीड भी जो है इम्प्रूव होगी, ठीक है। तो पेन जो है वो आप कोई ऐसा चूज़ करें जिसमें आपने पहले उससे अच्छी तरह लिख चुके हों, डायरेक्ट एग्ज़ाम में नया पेन उठा के ना लेके जाएं ताकि आपके लिए कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद ये है कि आपने पेन होल्ड कैसे करना है, ठीक है। ये बेस्ट, ये जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अब ये देखिए इंक पेन जो है या जो भी आप पेन यूज़ कर रहे हैं उसको होल्ड, कुछ लोग जो है वो काफ़ी दूर से पकड़ते हैं, उससे भी ग्रिप अच्छी नहीं आती और जो राइटिंग जो है वो इतनी अच्छी नहीं लिखी जाती, ठीक है। और कुछ जो है बिल्कुल पास से पकड़ लेते हैं, उस उससे भी नहीं जो है ग्रिप अच्छी होती या लिखा नहीं अच्छा जाता। या और दूसरा एक और चीज़ आप कोशिश करें कि इतना प्रेशर ना डालें। कुछ बहुत प्रेशर डाल के ऐसे लिख रहे होते हैं या बहुत लाइट सा पकड़ा होता है कि ज़रा सा भी हो ऐसे हिल जाए और गलत जो है राइटिंग जो है ख़राब हो जाती है। तो आपको पेन पकड़ने का तरीका ये है कि आप इसको बिल्कुल नॉर्मल डेंसिटी के साथ पकड़ें, ठीक है। बिल्कुल ना ज़्यादा ऊंचा करके ना ज़्यादा नीचे करके, बिल्कुल नॉर्मल पकड़ें और ना प्रेशर डालें ना बिल्कुल लाइट सा पकड़ें, बल्कि नॉर्मल सा पकड़ के रखें और लिखते रहें, ठीक है।
नॉर्मल वे में पकड़ें, ना ज़्यादा ग्रिप रखी हो, ना ज़्यादा प्रेशर डाला हो, ना ही जो है उसकी जो आपने जहाँ से पकड़ा है वो बेस्ट प्लेस हो पकड़ने की, ना ज़्यादा एंड पे ना ज़्यादा हाई पे, बिल्कुल सेंटर में नॉर्मल से वे में पकड़ें, ठीक है। तो इसके बाद जो है, और अगर आपने एक से ज़्यादा मार्कर जो है पेन जो है एग्ज़ाम्स में यूज़ करने हैं तो आप जो है ऐसे पकड़ें, ये देखें, क्योंकि आपको पता है एग्ज़ाम्स में टाइम कम होता है और आपने जल्दी जल्दी कवर अप करना होता है, पेपर तो है, आप इस तरह पकड़ लें और इंक जो कैप है उसको बिल्कुल ऐसे साथ ना प्रेस करके रखें, नॉर्मल से ऐसे अंदर डाल के रखें, क्योंकि आपने बार बार निकाल के इसे यूज़ करना है। इसको भी हल्का सा ऐसे ऊपर रख दें ऐसे, ठीक है। फिर जल्दी से ऐसे खोला, हेडिंग दे दी, ठीक है, इसको यूज़ कर लिया। नेक्स्ट की बारी, इसकी हेडिंग दे दी, फिर आपने इंक पेन से लिखना है, फिर आ, फिर आपने राइटिंग स्टार्ट कर दी, ठीक है। तो मतलब ये कि अगर एक से ज़्यादा पेन होल्ड करने हैं तो बार ए, आप बार बार ये ना कहें झोली में रख लिया, ये साइड अब जो है एग्जाम्स जहाँ पे कर रहे होते हैं उधर साइड पे रख दिया, बार बार एक उठा के लिख रहे हैं, फिर रखने हैं, फिर दूसरा उठा के लिख रहे हैं, फिर आप हाथ में पकड़ लें और उनको जो है वो लूज़ रखें ताकि बार बार निकालने में लिखने में आसानी हो, आराम से लिखते रहें, ठीक है। और और कोशिश करें जो इंक पेन जो है वो चूज़ करें जो लाइट वेट हो, जो आपने अभी भी अभी भी आपके पास टाइम है, अभी भी आप अच्छे एक पेन ख़रीदने अच्छा सा, और उससे आप देखें क्या वो आपके एग्ज़ाम्स के लिए बेस्ट है, उसमें उसे इंक फिल करें और उसे लिखना शुरू करें। अगर वो आपके लिए बेस्ट है तो आप उस तरह के एक दो रख लें और दोनों से प्रैक्टिस करते रहें ताकि दोनों जो है एग्ज़ाम में हेल्पफुल रहे। और कोशिश करें वो पेन सेलेक्ट करें जो लाइट वेट हो, हैवी जो है वो वज़नी जो है पेन जो है हाथ थका देता है लिखते हुए भी, और स्पीड जो है उससे स्लो हो जाती है, ठीक है। तो और प्लस जो है आप इंक पेन जो भी यूज़ कर रहे हैं आप उसकी कैप जो है उसके ऊपर डाल के मत यूज़ करें, उससे वेट ज़रा जो है ज़्यादा हो जाता है। जैसे मैंने आपको तरीका बताया इस तरह पकड़ के रख लिया और लिखते गए, फिर जब इसे लिख लिया फिर इसको दोबारा इसमें रख दिया और दूसरा यूज़ कर लिया। इसके बाद जो है आपने फोर्थ पॉइंट है, सॉरी फिफ्थ पॉइंट है, write passage and observe. Most important point, अभी अभी जब आपको अपनी हैंड राइटिंग का आइडिया नहीं है कि आपकी हैंड राइटिंग कैसी है, अच्छी है, बुरी है, क्या इसमें फॉल्ट है, मैं आपको बताती हूँ आपने क्या करना है। सबसे पहले जो है आप एक शीट पकड़ें, एक बुक पकड़ें, उसमें से कोई भी एक पैसेज या कोई भी जो है टॉपिक सेलेक्ट करें और आप लिखना स्टार्ट कर दें, ठीक है। आराम से नॉर्मल स्पीड से, ना आपने जल्दी जल्दी लिखना है ना आपने स्लो स्लो लिखना है, बिल्कुल अपनी एक नॉर्मल स्पीड में, जैसे आप तो जो है अपने टेस्ट या एग्ज़ाम्स वगैरह में जो आपके कॉलेज या स्कूल लेवल में होते हैं उसमें जिस तरह भी लिखते हैं आप वो लिख के देखें। आप एक पैसेज लिखें फाइव लाइंस का, उसके बाद लिखने के बाद अब आप जो है आपने क्या ऑब्ज़र्व करना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आप ऑब्ज़र्व करें कि जो आपने पैसेज लिखा है उसमें आपकी राइटिंग किस टाइप की है, क्या वो तिरछी है या स्ट्रेट है।
या बोथ है। बोथ से मुराद कुछ जो है और थर्ड वन जो कि नहीं होनी चाहिए इस डायरेक्शन में। देखिए राइटिंग जो है दो डायरेक्शन में होती है। डायरेक्शंस तीन तरह की हैं, आप ऐसे भी लिखते हैं, काफ़ी बच्चे ऐसे लिखते हैं, मैं आपको लिख के दिखाती हूँ। ऐसे, यानी कि इस तरह इस डायरेक्शन में लिखते हैं, जो कि बिल्कुल रॉन्ग है। दूसरी डायरेक्शन जो है बिल्कुल स्ट्रेट होती है, बिल्कुल स्ट्रेट, ये बेस्ट है, ये भी अच्छी होती है। तीसरी डायरेक्शन जो है वो स्लेंटी होती है, आपने थोड़ी तिरछी लिखना होता है, जो बच्चे तिरछा लिखते हैं, ठीक है। तो अब ऑब्ज़र्व करें आप किस राइटिंग में फॉल करते हैं, आपकी राइटिंग स्ट्रेट है या स्लेंटी है या दोनों है, दोनों भी गलत है, यानी कुछ आप वर्ड्स जो है वो तिरछे लिख रहे हैं, कुछ जो है आपके सीधे हैं, फिर कुछ जो है आपके बीच में ही, जैसे मैं लिख रही हूँ, ये देखें तिरछा है और कोई सीधा है तो ये भी रॉन्ग है। कोई एक पैटर्न सेलेक्ट करें, या आप राइटिंग फुल स्ट्रेट रखें या आप राइटिंग जो है वो फुल जो है वो तिरछी रखें, ठीक है। तो आपने ये ऑब्जर्व करना है कौन सी आपकी जो है हैंड राइटिंग है, आप वो किसी एक पे फोकस कर लें जो आपको आपको अपने लिए बेस्ट लगती है, उसको पिक कर लें और आपने बस उसी तरह ही लिखना है। ना कभी अगर तिरछा लिखते हैं तो आपने स्ट्रेट लिखने की कोशिश नहीं करनी, अगर स्ट्रेट लिखते हैं तो तिरछे की कोशिश नहीं करनी, ठीक है। एक ही डायरेक्शन रखें, उससे भी काफ़ी नीटनेस आती है। राइटिंग एक ही डायरेक्शन में लिखी हो, लिखा हुआ बहुत अच्छा लगता है। अगर राइटिंग में आपकी राइटिंग बिल्कुल अच्छी है, अच्छी है, नीट है, लेकिन आपने कोई वर्ड जो है वो तिरछे लिखे हैं, कोई सीधे लिखे हैं, तो उसकी वो लुक जो है बिल्कुल भी अच्छी नहीं आएगी। तो आपने सबसे पहले ये ऑब्जर्व करना है और उसको करेक्ट करना है। सेकंड पॉइंट आपने ऑब्जर्व करना है कि आपकी राइटिंग जो है वो जॉइनिंग है या नहीं। सिंगल वर्ड्स लिखते हैं या आप जॉइनिंग में लिखते हैं, ये आपने सेलेक्ट करना है, ये आपने पहले ऑब्जर्व करना है, ठीक है। जॉइनिंग में आप आते हैं पहले, तो जॉइनिंग में अगर आपकी, जैसे मैं आपको लिख के दिखाती हूँ, ठीक है, ये जॉइनिंग राइटिंग है, लेटर्स को साथ साथ आपने ज्वाइन करके लिखा हुआ है। अगर जॉइनिंग आपकी राइटिंग है तो आप ऑब्जर्व करें क्या आपके जो लेटर्स और वर्ड्स हैं वो आपने अच्छे तरीके से लिखे हुए हैं, कहीं आपने ऐसे तो नहीं लिख दिया। ये देखें, ठीक है? जल्दी जल्दी में आपके ये वर्ड्स अगर ऐसे लिखे गए हैं, अगर पेपर आपने ऐसे अटैम्प्ट किया तो गलत है, आपके नंबर कट सकते हैं, जिसमें आपको एग्जामिनर पढ़ ही नहीं पा रहा कि आपने क्या वर्ड लिखा है, ठीक है? स्पीड में आपने इस तरह लिख दिया है तो फिर गलत है। तो आप कोशिश करें ज्वाइनिंग से अवॉइड करें, अगर आप इसमें लिखते हैं। लेकिन अगर आपकी स्पीड में भी राइटिंग ज्वाइनिंग जो है वो वर्ड्स क्लियर पढ़े जा सकते हैं, एग्जामिनर जो है कंफ्यूज नहीं होगा, तो फिर ठीक है, फिर आप ये अडॉप्ट कर लें, ठीक है। तो ज्वाइनिंग है तो उसको आप नीटनेस की तरफ लेके आएँ, हर वर्ड जो है लिखा हुआ समझ आना चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगर आपकी राइटिंग जो है ज्वाइनिंग नहीं है, स्ट्रेट में लिखने हैं, तो फिर आप देखें कि स्ट्रेट में आपने कैसे लिखना है। स्ट्रेट में भी दो तरह की हो सकती है, ज्वाइनिंग में भी आ सकती है। इसमें भी यही है कि आपका हर लेटर जो है इजीली नज़र आना चाहिए, मिक्सअप नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मिक्सअप नहीं करना आपने। और आप इस तरह सिंगल लेटर के साथ भी लिख सकते हैं और ये भी बेस्ट है। इस तरह लिखने का बेनिफिट ये है कि लिखा हुआ समझ आता है और आपके मार्क्स डिडक्शन जो है वो नहीं होते, ठीक है, अगर आपने ठीक लिखा है। और ज्वाइनिंग में सिर्फ तब बेस्ट है कि अगर आपकी लिखा हुआ क्लियर हो, समझ आ रही हो कि आपने क्या वर्ड्स लिखे हैं, ठीक है। तो आपने इन इस चीज़ को ऑब्ज़र्व करना है, आप किस जो है वो आ, किस में फॉल कर रहे हैं, आपकी राइटिंग ज्वाइनिंग है, स्ट्रेट है या स्लेंटी है, लेकिन आपने ये देखना है कि आपकी जो है वो वर्ड इजीली पढ़े जा रहे हैं। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस तरह करके लिख लें। इस तरह करने में ये फ़ायदा भी है और नुकसान भी है। फ़ायदा ये है कि आप वर्ड टू वर्ड लिख रहे होते हैं, सेपरेट लेटर्स जो समझ आ रही होती है, कोई मिक्सअप नहीं हुआ होता, ठीक है। लेकिन नुकसान ये इस तरह लिखने से स्पीड जो है वो ज़रा कम हो जाती है। आप नोट करें, अगर आप फुल पैसेज जो है फाइव लाइंस का लिखें इस तरह वर्ड टू वर्ड सिंपल करके अलग अलग करके, और एक आप ज्वाइनिंग में लिख के देखें तो आप ये ज्वाइनिंग में जल्दी लिख पाएंगे और ये वाला जो है ये टाइम टेकिंग होगा, ठीक है। तो आप जो है इसमें से जो सा पिक करना चाहते हैं पिक कर लें। मैंने आपको बता दिया कि जो सा भी पिक करेंगे उसको कैसे लेके चलना है। इसके बाद आपने क्या ऑब्जर्व करना है, लिखा हुआ पैसेज जो है उसमें स्पेस बहुत मैटर करती है। आपने स्पेस ऑब्जर्व करनी है कि लेटर्स जो हैं, सबसे पहले आते हैं letters of a word. Observe the space between the letters of a word. जो आपने लिखा हुआ है उसमें जितने भी वर्ड्स हैं उन वर्ड्स की जो लेटर्स हैं उसकी स्पेस ऑब्जर्व करें। यही जो मैंने आपको बताया अभी, ये देखें फॉर एग्जांपल ये आपने को, कोई क्वेश्चन लिखा हुआ, आंसर लिखा हुआ है, अब उसमें मतलब जो आप पैसेज लिखेंगे उसको ऑब्जर्व करें, तो आपने जो भी वर्ड्स लिखे हैं उसको वन बाय वन फॉलो करें, पढ़ें और देखें कि आपने स्पेस स्पेस कितनी दी है। अब देखें कुछ जो है बिल्कुल कंजस्टेड करके लिख देते हैं, ठीक है, और कुछ जो है वो बहुत खुला खुला, ठीक है, और कुछ जो है किसी में ज़्यादा स्पेस, किसी लेटर में, किसी में कम स्पेस, तो तीनों गलत हैं। आपने नॉर्मल स्पेस देनी है लेटर्स में और इक्वल स्पेस देनी है, ठीक है। अब ये देखें, मैंने इन इन इस वर्ड के लेटर्स में गैप भी ज़्यादा नहीं रखा, कम भी नहीं रखा, प्लस मैंने जो है सबको इक्वल स्पेस दी है, कोई ज़्यादा किसी में कम या किसी में ज़्यादा स्पेस नहीं है, ठीक है। तो ये ऑब्ज़र्व करें, अगर ये आप में फॉल्ट है राइटिंग में तो उसको बेस्ट करें, उसको इम्प्रूव करें कि आप स्पेस सेम दें, प्लस आप जो है वो लेटर्स जो हैं वो आपस में ज़्यादा कंजस्टेड भी मत करें और ज़्यादा जो है वो उसमें गैप भी ना रखें, ठीक है। और इसके बाद अब आप देखें कि आपने फुल जो पैसेज लिख लिया हुआ है, ठीक है, उन पैसेज में वर्ड्स के बीच में कितनी स्पेस दी हुई है आपने, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं अब आपको एक पैसेज लिख के दिखा रही हूँ तो ताकि मैं आपको उसमें समझा सकूँ इजीली। देखिए मैंने पेज की डायरेक्शन कैसे सेट किया और पेन कहाँ से पकड़ा है, जिसे लिखने में मुझे आसानी हो रही है। ठीक है, सोन ये समझे आपने एक पैसेज लिखा हुआ है। फ़िलहाल तो मैंने टू लाइन।